हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं Abans Holding इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का शेयर ऑलरेडी शेयर मार्केट में लिस्ट हो चुका है और लिस्ट होने के साथ ही कंपनी के शेयर में लगातार गिरावट आ रही है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है और क्या इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर अभी बाय ऑन डिप करना चाहिए या यहाँ पर कंपनी का शेयर डिस्काउंट के ऊपर मिल रहा है तो क्या खरीदना चाहिए, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है। Abans Holding कंपनी यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ, कंपनी यहाँ पर NBFC सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इसी के साथ साथ कंपनी यहाँ पर से global institutional trading, equity, commodity and foreign exchange के अंदर करवाती है। कंपनी प्राइवेट क्लाइंट्स को stock broking, depository services, asset management services, investment advisory services, wealth management services to corporates, institutional and इसके साथ साथ हाई नेटवर्थ क्लाइंट्स के लिए कंपनी ये सभी प्रकार की सर्विस प्रोवाइड करती है, ठीक है। कंपनी का यहाँ पर से आप लोग शेयर देखने जाओ तो दो सौ सत्तर रुपये की प्राइस के ऊपर आईपीओ का यहाँ पर प्राइस बैंड था दो, दो सौ सत्तर रुपीज़ का, और आज के दिन दो सौ दो रुपये पर कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है। ये कंपनी के शेयर में लगातार यहाँ पर गिरावट आती हुई नजर आ रही है और कंपनी के शेयर होल्डर्स के ऑलमोस्ट यहाँ पर आईपीओ प्राइस से आप लोग पैसे देखने जाओ तो तीस परसेंट के करीब यहाँ पर गायब हो चुके हैं। मतलब जिन लोगों ने इस कंपनी के अंदर दस हज़ार रुपये लगाया था आईपीओ प्राइस पर, उन लोगों का पैसा यहाँ पर अभी सात हज़ार रुपये हो चुका है। अभी ऐसा तो क्या हो रहा है जिसकी वजह से ये कंपनी के शेयर में गिरावट आई रही है? इसके पीछे का यहाँ पर एक सबसे पहला रीज़न ये है कि यार ये पूरा सेक्टर आप लोग देखने जाओ तो यार पूरा यहाँ पर नरमी से भरा हुआ है। पिछले दो तीन सालों से ये सेक्टर के अंदर कुछ ज़्यादा तेज़ी नहीं देखने को मिल रही है और इसी यहाँ पर चल से इसी चीज़ के चलते कंपनी के शेयर में भी थोड़ी बहुत नरमी आ रही है, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर सबसे बड़ा रीज़न ये है कि यार इस कंपनी के आईपीओ की जो वैल्यूएशन है वो रखी गई थी वो बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर जो नॉर्मल प्राइस आप लोग देखने जाओ तो देखो आप लोग यहाँ पर एक एग्जाम्पल के साथ मैं समझाता हूँ। हम लोग यहाँ पर से मार्केट में जाते हैं कोई एक टी शर्ट खरीदने, ठीक है। टी शर्ट यहाँ पर खरीदते हैं, उसकी यहाँ पर नॉर्मल प्राइस यहाँ पर पाँच सौ रुपये के करीब होती है और ब्रांडेड होती है तो भाई चलो मान लेते हैं हज़ार रुपये की यहाँ पर टी शर्ट है, ठीक है। तो अरे यहाँ पर वही टी शर्ट का क्या कोई यहाँ पर बंदा पाँच हज़ार रुपये मांगेगा तो आप लोग यहाँ पर उस प्राइस के ऊपर पाँच हज़ार रुपये में वो टी शर्ट खरीदोगे? नहीं खरीदोगे। बहुत सारे लोग यहाँ पर ninety nine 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 point nine nine percent लोग नहीं खरीदेंगे, पर यहाँ पर कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये में भी ये टी शर्ट को खरीद लिया है। मतलब आप लोग बोल सकते हो ये कंपनी के शेयर को खरीद लिया है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा हाई वैल्यूएशन के ऊपर खरीदने के चलते यहाँ पर बेचने जा रहे हैं ये बन, मतलब ये बंदा वापस टी शर्ट बेचने जा रहा है तो उसको हज़ार रुपये भी नहीं मिल रहा है, पाँच सौ रुपये के करीब मिल रहा है, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन हो रही है मार्केट में इस कंपनी के शेयर की यहाँ पर से, ठीक है। अभी यहाँ पर सवाल लिया जाता है कि यार कंपनी के शेयर में ये गिरावट कंटिन्यू कब तक जारी रह सकती है, तो इसकी भी आप लोगों को मैं यहाँ पर ओवरऑल आप लोगों को मैं दिशा दिखा देता हूँ किस प्रकार से ये कंपनी वर्क कर रही है, ठीक है।
2019, 20 और 21 का डेटा आप लोगों के सामने है रेवेन्यू का। रेवेन्यू आप लोग देखने जाओ कंपनी का यहाँ पर एक समय पर एक अच्छा खासा सारी अमाउंट है वो लैक्स के अंदर है और कंपनी यहाँ पर से 2019 के अंदर four lakh thirty seven thousand seven hundred seventy five point thirty six lakh rupees का रेवेन्यू जनरेट करती थी और वो रेवेन्यू अभी यहाँ पर से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो सेवेंटी परसेंट क्रैश हो चुका है। और कंपनी का जो रेवेन्यू है ओवरऑल यहाँ पर one lakh thirty three thousand one hundred thirty six point five lakh rupees पर पहुँच चुका है, जो एक बहुत ही ज़्यादा चिंता का विषय है। खाली रेवेन्यू की ही यहाँ पर मैं बात नहीं कर रहा हूँ, रेवेन्यू के साथ साथ कंपनी के यहाँ पर से आप लोग देखने जाओ प्रॉफिट्स, देखो प्रॉफिट्स आप लोग देखने जाओगे तो आप लोगों को लगेगा भी यहाँ पर कंपनी का तो प्रॉफिट यहाँ पर सही चल रहा है, कंपनी यहाँ पर पहले के मुकाबले अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है, पर ऐसा नहीं है। कंपनी का ओवरऑल यहाँ पर से जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ पर डाउन ही हो रहा है। आप लोग क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर भी देखने जाओगे तो ठीक है, तो ये एक सबसे बड़ा मेजर कारण है। और इसी के साथ साथ जो रेवेन्यूज इस कंपनी के यहाँ पर कम हुए वो यहाँ पर ज़्यादातर मेजोरिटी यहाँ पर रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है। बाकी आप लोग देख सकते हो इस कंपनी के ओवरऑल यहाँ पर से जो ई पी एस अर्निंग पर शेयर है वो बढ़ा है, जो एक अच्छी बात है, ठीक है। बाकी आप लोगों को यहाँ पर कुछ और चीज़ें इस इंडस्ट्री के बारे में बताना चाहता हूँ जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रखना। इसी के साथ साथ कंपनी का आप लोग यहाँ पर से पीयर कंपैरिजन करने जाओ तो यार इस कंपनी का यहाँ पर डायरेक्ट इनडायरेक्ट कंपटीशन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये बजाज फाइनेंस एंड उसी के साथ साथ यहाँ पर ईएमसी बिजनेस से यहाँ पर जुड़ा हुआ देखने को मिलता है। जहाँ पर आप लोग देखने जाओ ये दोनों यहाँ पर मार्केट लीडर कंपनियाँ हैं और मार्केट जो लीडर कंपनियाँ हैं उनकी भी यहाँ पर हालत है वो कुछ खास नहीं रही है पिछले एक साल के अंदर। और ओवरऑल यहाँ पर आप लोग देखने जाओ तो इस कंपनी का यहाँ पर से 2020 के बाद यहाँ पर मतलब आज, आज से कुछ टाइम पहले कोविड नाइन्टीन के पहले इस कंपनियों का यहाँ पर अच्छा टाइम चल रहा था, अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा था। जैसे ही कोविड नाइन्टीन आया उसके बाद ये कंपनी की यहाँ पर से हालत है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और तब से लेकर यहाँ पर ये सभी कंपनियों का परफॉर्मेंस है वो कुछ अच्छा नहीं रहा है, ठीक है। आप लोगों को बता दूँ H D F C A M C के साथ साथ आप लोगों को बजाज फाइनेंस के अंदर भी ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। पर कंपनी के यहाँ पर फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा अच्छा होने की वजह से रिकवरी तो आ रही है, पर पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने यहाँ पर से कुछ भी रिटर्न नहीं कमा कर दिया है। तो पिछले कुछ टाइम में ये सेक्टर के अंदर थोड़ा यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो कि सेक्टर वाइज थोड़ा बेरिश मोमेंटम है, उसका भी इम्पैक्ट कंपनी के शेयर को यहाँ पर झेलना पड़ रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पर से तो बहुत सारे लोग यहाँ पर से बोलेंगे कि यार तो अभी करना क्या चाहिए, उसका यहाँ पर आप लोग आंसर दो। तो यार उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, देखो यहाँ पर कंपनी का जो सेल्स है वो जो यहाँ पर कंपनी का एक भी क्वार्टर के मतलब एक भी साल मतलब आने वाले साल में कंपनी का जो सेल्स है वो यहाँ पर इम्प्रूव होने लगता है। एक भी साल कंपनी का जो सेल्स है वो पहले के मुकाबले यहाँ पर अच्छा आ जाता है, तो ये कंपनी के यहाँ पर से रिजल्ट के अंदर ये जो डाउनफॉल है उससे रिकवरी आ सकती है, ठीक है। जो यहाँ पर कंपनी के लिए आप लोग बोल सकते हो वरदान साबित हो सकता है। बाकी यार इससे भी कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर रही है, ऐसा नहीं कि प्रॉफिट नहीं जनरेट कर रही है, पर ये जो यहाँ पर से प्रॉफिट्स है वो आप लोग ऐसा बोल सकते हो कि यार रेवेन्यू यहाँ पर ज़्यादा होता तो और ज़्यादा इस कंपनी के प्रॉफिट्स यहाँ पर जनरेट हो पाते, ठीक है।
और आप लोगों को बता दूँ, ये जो यहाँ पर से प्रॉफिट ऐसा नहीं है कि यार कंपनी के यहाँ पर से प्रॉफिट्स रेवेन्यू कम हो रहा है इसलिए बढ़ रहा है, ऐसा नहीं है। कंपनी ने यहाँ पर से कंपनी के ऊपर आज से कुछ टाइम पहले अच्छा खासा कर्जा था और वो कर्जा यहाँ पर कम कर दिया है कंपनी ने। पहले इंटरेस्ट में यहाँ पर कंपनी को बहुत ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा था और वो इंटरेस्ट यहाँ पर कम हो चुका है, इसी वजह से कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पर बढ़ चुके हैं और इसीलिए प्रॉफिट बढ़ रहे हैं, ठीक है। बाकी यार ये कंपनी ऑपरेटिंगली यहाँ पर हम देखने जाए तो जितना ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करिए उतना ही ज़्यादा प्रॉफिट भी जनरेट करिए, ठीक है। तो यार ये कंपनी के लिए ये एक यहाँ पर अभी आप लोग ऐसा बोल सकते हो वरदान के रूप यहाँ पर यही साबित होगा कि यार जब तक कंपनी के रिजल्ट यहाँ पर पिछले साल के कंपैरिजन में या पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में बेहतर नहीं आने लगते, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रखना। बाकी यार आईपीओ के द्वारा जो यहाँ पर कंपनी ने पैसा उठाया है वो यहाँ पर कंपनी आने वाले समय में अपनी ही एक सब्सिडरी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट के तौर पर लगाने वाली है और इसी के साथ साथ कंपनी यहाँ पर से बाकी का जो यहाँ पर पैसा है वो अपने प्रमोटर्स एंड एग्जिस्टिंग Investors के जेब में जाने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रखना। मैं पर्सनली मेरी बात करूँ तो यार मैं क्या करने वाला हूँ इस कंपनी के अंदर, तो देखो मैं यहाँ पर Abans Holding के अंदर ना इन्वेस्टमेंट करके रखा हूँ या यहाँ पर मैं कहीं पे भी आईपीओ में भी मैं नहीं, मैंने यहाँ पर अप्लाई नहीं किया था और मैं यहाँ पर आने वाले समय में इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने भी नहीं वाला हूँ, ठीक है। रीज़न यहाँ पर यही है कि यार इस इंडस्ट्री के अंदर मैं मार्केट लीडर कंपनियों के अंदर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ, जहाँ पर बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी के अंदर मैं ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर अपने प्रोडक्ट मतलब पोर्टफोलियो को यहाँ पर बहुत ज़्यादा आप लोग ऐसा नहीं बोल सकते, मतलब ऐसा नहीं करता हूँ कि यार अब मैं एक बड़ी कंपनी लेता हूँ, एक छोटी कंपनी लेता हूँ, मैं लेता हूँ तो भाई एक यहाँ पर फिक्स कंपनी लेता हूँ जिसमें यहाँ पर अपना रिस्की पोर्टफोलियो है, उसके अंदर मैंने कंपनियाँ कुछ लेकर रखी हुई है। बाकी मैं यहाँ पर एक ही चीज़ में मानता हूँ कि यार कंसिस्टेंसी यहाँ पर कोई भी कंपनी की ज़्यादा ज़रूरी है, ज़्यादा रिटर्न के कंपेरिजन में, ठीक है। तो ये चीज़ मैं मानता हूँ और इसी चीज़ के ऊपर मैं एप्ली मतलब एप्ली अपने पोर्टफोलियो को यहाँ पर पूरे डिज़ाइन किया हूँ, ठीक है। तो यार मीडियम रिस्क के साथ, मीडियम रिस्क के साथ मैं ऐसा नहीं है कि यार बिल्कुल रिस्क नहीं लेता हूँ, मीडियम रिस्क के साथ यहाँ पर अच्छा पोर्टफोलियो मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये मेरा यहाँ पर टारगेट है जिसमें ये कंपनी आती ज़रूर है पर बहुत ज़्यादा हाई रिस्क में, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बाकी यार एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, कंपनी के शेयर में आप लोग यहाँ पर इन्वेस्टेड हो तो यार बाय ऑन डीप करना चाहते हो तो यार कंपनी का शेयर पचास परसेंट के आसपास गिर जाए उसके बाद कर सकते हो, उसके बाद थोड़ा और गिरे तो भी आप लोग कर सकते हो। ये कंपनी के शेयर में कभी ना कभी तो रिकवरी आएगी ही, तो आप लोग ये टेंशन मत लेना कि यार कंपनी के शेयर में यहाँ पर आ, पैसे डूब गए, ये टेंशन मत लेना, ठीक है। और आप लोग लिमिटेड पैसा ही लगाना, बहुत ज़्यादा पैसा मत लगाना। उसके बाद आप लोग इस कंपनी के अंदर मान लेते हैं अपनी कैपेसिटी है बीस हज़ार रुपये की, ठीक है, बीस हज़ार रुपये की कैपेसिटी है और उस हिसाब से आप लोग देखने जाए बीस हज़ार रुपये लगा दिए, उसके बाद आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, कंपनी का शेयर कितना नीचे जाए कितना ऊपर जाए कुछ भी नहीं करना है, उसको होल्ड करना है, ठीक है। तो ये था यहाँ पर मेरा रिकमेंडेशन इस कंपनी को लेकर, Abans Holding को लेकर। जैसे यहाँ पर इस कंपनी का पहला क्वार्टर का रिजल्ट आता है उसके बाद यहाँ पर थोड़ा बहुत अंदाजा आएगा कंपनी कैसा परफॉर्मेंस कर सकती है एंड वो सारी चीज़ें। तो उसके ऊपर आप लोगों को डेडिकेटेड वीडियो से मिलते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर रखना। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.